असलाम वालेकुम फ्रेंट्स वेलकुम टो यूटूब चैनल आर्जे इंटर्टेंड्म और वेलकम टो आर्जे गोटपार्म आर्जे गोटपार्म और बरकतबाइ गोटपार्म आर्जे गौट फार्म सिर्फ पलाई का है और बरकत भाई गौट फार्म ट्रेडिंग का है अब बस संबाल रहे हैं और आर्जे गौट फार्म जो की पलाई का है वो मैं संबालता हूँ जो सेकंड ब्रांच पे है बरकत भाई गौट फार्म जो की सेकंड ब्रांच थी वो और अलम्दुलिल्ला यह सब बक्रियां आप देख रहे हैं सब बक्रियां ग्रेजिंग कर रहे हैं उधर बक्रे यह खुले में छोड़ी है थोड़ा गूम फिर लेंगी उसके बाद में बक्रियों के बाद में बक्रे चोड़ेंगे हैं ऐसे हम रोद छोड़ते हैं ताकि गू पट्राइफ को जईसमीले को बार चोड़ा भी बलाई की फीनले सब देख सकतया अब वहां से लेकर वां टोरी respectively और देखें माशला कैसे घूम रही है खा रही है आराम से सब भेर के पत्ते खा रही है कुछ बकरिया कुछ गास खा रही है गूम रही है फिज रही है आराम से मतलब रोज एक एक गंटा दो दो गंटा इनको गूमाते हैं उसके बाद में वापस बाड़ों के अंदर डाल देते हैं ताकि जानवर अच्छे से रहे गूम फिर ले थोड़ा दोड़ ले इक तम खुला एरिया है आप देख सकते हैं वहां तक पूरा एक आर्जे गौट फार्म वहां बाड़े बने हुए हैं वो इसके बाद में दो गंटा ऐसे गूमेंगे पूरे फिर इन 2 गंटा बाद में इनको अंदर डाल देंगे फिर बक्रों को चोड़ेंगे के खाया अगर अच्छा लगा तो जरूर बताएं अगर बुरा भी लगा हो तो भी बताएं अगर कुछ गल्टी हो रहे है जिसे जिससे और जायो कैसा कर सकते जाएं मेरे को जित्ता मालूम है वो बता रहा हूं अगर आपको ज्यादा मालूमात है तो आप भी बताईए कैसे करना चाहिए कुछ नया आइडियाज बक्रे बाजी में मेरे को यह अच्छा लगा क्यूंकि थोड़ा फिर ले उस हिसाब से रोज 2 गंटे इनको बाहर गुमाते है और गुमाना भी जरूरी है जैसे बक्रियां ग्रेजिंग करती है तो बक्रियां हेल्दी रहती है उस हिसाब से यह बक्रियों को भी बाहर छोड़ा है So thank you very much friend इस वीडियो में बस इतना ही आपको बता रहा था कैसा लगा आपको जरूर बताएं कमेंट में और कुछ नया आइडिया हो तो वो भी आप जरूर कमेंट में बताएं इससे मेरे को भी मालूम होता है और कोई भाई देख रहा है जो नए है उनको भी मालूम होता है कैसे क्या करना चाहिए और भी इंशालला वीडियो आते रहेगी अपने आरजी गौट फार्म की So उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें So thank you very much friend, Allah हाफिज